नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shiksha Academy में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं रेलवे NTPC और GROUP D के लिए सामान्य ज्ञान का भाग पहला, जिसमें सभी संभावित प्रश्न लिए गए हैं जो कि आपके आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई देरी किए हुए आज का यह वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपको याद दिला दें, यदि आप हमारे चैनल Shiksha Academy पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि आपको आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है वीडियो का, भारत में खोया गया सबसे पहला पुराना शहर कौन सा है? भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा हड़प्पा शहर। ठीक है, हड़प्पा शहर यह भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर है। वर्तमान में यह कहाँ पर है? पाकिस्तान में स्थित है। अगला प्रश्न है कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, किसने कहा था? स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर ही रहूँगा, यह किसने कहा था? इसका राइट आंसर हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। बाल गंगाधर तिलक ने कहा था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है जिसे मैं लेकर ही रहूँगा। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? महात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? राइट आंसर इसका हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले को मानते थे महात्मा गांधी अपना राजनीतिक गुरु। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासक कौन बनी थी? भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासिका कौन बनी थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा रजिया सुल्तान। ठीक है, रजिया सुल्तान बनी थी भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासिका। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का पत्ता नगर जो बंदरगाह है वह कौन सा था? सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह कौन सा था, उसका क्या नाम था? तो राइट आंसर इसका है लोथल। ठीक है, लोथल जो था यह कहाँ का? सिंधु घाटी सभ्यता का जो पहला या जो प्राचीन बंदरगाह है, सबसे प्राचीन बंदरगाह इसको ही माना जाता है लोथल के लिए। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन है? राष्ट्रीय कांग्रेस है जो है वर्तमान में, इसके संस्थापक का क्या नाम है? तो इसके संस्थापक का नाम है ए ओ ह्यूम। ए ओ ह्यूम है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक।
अगला प्रश्न है, महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को क्या कहा जाता है? महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को क्या कहा जाता है? तो यह धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को। अगला प्रश्न है कि किस वेद की रचना गद्य और पद्य दोनों में की गई है? किस वेद की रचना गद्य एवं पद्य दोनों में ही की गई है? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा यजुर्वेद। ठीक है, यजुर्वेद जो वेद है इसकी रचना गद्य और पद्य दोनों में की गई है। अगला प्रश्न है अपना कि भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? भारत में जो पहला समाचार पत्र है यह किसने प्रारंभ किया था? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा सैयद अहमद खान ने। सैयद अहमद खान ने किया था भारत का पहला समाचार पत्र। अगला प्रश्न है, किसके शासनकाल में बौद्ध धर्म दो भागों में हीनयान और महायान में बट गया था? किसके शासनकाल में बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया था, एक हीनयान और दूसरा महायान? तो यह बटा था कनिष्क के शासनकाल में, कनिष्क के शासनकाल में बट गया था। अगला प्रश्न है, लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? लोदी वंश का जो अंतिम शासक था वह कौन था? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा इब्राहिम लोदी था। ठीक है, इब्राहिम लोदी था लोदी वंश का अंतिम शासक। इसे किसने हराया था? तो इसे बाबर ने हराया था सन 1526 में पानीपत के प्रथम युद्ध में। ठीक है, अगला प्रश्न है कि प्रथम जैन संगीति कहाँ आयोजित की गई थी? प्रथम जैन संगीति जो है यह कहाँ पर आयोजित की गई थी? तो यह आयोजित की गई थी पाटलिपुत्र में। ठीक है, प्रथम जैन संगीति यह पाटलिपुत्र में आयोजित की गई थी। अगला प्रश्न है अपना कि दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया था? इतिहासकारों ने क्या बताया था? विरोधों का मिश्रण बताया था। तो यह बताया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। मोहम्मद बिन तुगलक को इतिहास के जो इतिहासकार थे उन्होंने क्या बताया था? विरोधों का मिश्रण बताया था। अगला प्रश्न है कि ऋग्वेद समाज की सबसे छोटी इकाई क्या थी? ऋग्वैदिक समाज की जो सबसे छोटी इकाई हुआ करती थी वह कौन थी? तो वह थी कुल या परिवार। कुल या परिवार को सबसे छोटी इकाई माना जाता था ऋग्वैदिक समाज में। नेक्स्ट है कि किस शासक के पास एक शक्तिशाली नौसेना थी? किस शासक के पास एक शक्तिशाली नौसेना थी? तो इसका राइट आंसर है चोल वंश के शासकों के पास थी। चोल वंश के जो शासक थे उनके पास एक विशाल नौसेना हुआ करती थी।
अगला प्रश्न है, संकीर्तन प्रथा के जन्मदाता कौन है? संकीर्तन प्रथा जो थी इसके जन्मदाता कौन है? तो यह राइट आंसर है चैतन्य मुनि। ठीक है, चैतन्य मुनि हैं किसके जन्म, किसके संकीर्तन प्रथा के जन्मदाता। अगला प्रश्न है कि किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता था? किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता था? तो यह कहा जाता था औरंगजेब के लिए। औरंगजेब को के आलमगीर के नाम से भी जाना जाता था। अगला प्रश्न है, शहीद आजम उपाधि से किसे सम्मानित किया गया था? शहीद आजम उपाधि से किसे सम्मानित किया गया था? तो यह सम्मानित किया गया था भगत सिंह के लिए। भगत सिंह को शहीद आजम की उपाधि से सम्मानित किया गया था। साइमन कमीशन के विरोध प्रदर्शन के दौरान किए गए लाठीचार्ज में किस राजनेता की मृत्यु हो गई थी? साइमन कमीशन का जो विरोध किया था उसके प्रदर्शन के दौरान एक राजनेता की मृत्यु हो गई थी, उनका नाम था लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी। बहावी आंदोलन के प्रवर्तक कौन है? बहावी जो आंदोलन हुआ था इसके प्रवर्तक कौन थे? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा सैयद अहमद खान। सैयद अहमद खान थे बहावी आंदोलन के प्रवर्तक। किस स्थान पर बुद्ध ने महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था? किस स्थान पर बुद्ध ने महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था? तो यह कहाँ पर किया था? कुशीनगर में किया था। कुशीनगर में किया था। अगला प्रश्न है कि कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? कांग्रेस के प्रथम जो अधिवेशन हुआ था इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो इसका राइट आंसर है व्योम चंद्र बनर्जी ने। व्योम चंद्र बनर्जी ने की थी कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता। भगवान नटराज का प्रसिद्ध मंदिर जिसमें भारतनाट्यम शिल्प कला स्थित है। ठीक है, बाहर भगवान नटराज का जो प्रसिद्ध मंदिर है जिसमें भारतनाट्यम शिल्प कला है, यह कहाँ पर स्थित है? तो यह कहाँ पर है? चिदम्बरम में स्थित है, चिदम्बरम में स्थित है। अगला प्रश्न है कि महात्मा बुद्ध ने उपदेश देने हेतु किस भाषा का प्रयोग किया था? महात्मा बुद्ध ने उपदेश देने के लिए किस भाषा का प्रयोग किया था? तो यह कुछ पाली भाषा का प्रयोग किया गया था, पाली भाषा का प्रयोग किया गया था।
अगला प्रश्न है, कुतुबुद्दीन के कार्य को किस शासक ने पूरा करवाया था? कुतुबुद्दीन कुतुब मीनार का जो कार्य था यह किस शासक ने पूरा करवाया था? तो इसका राइट आंसर है इल्तुतमिश ने पूरा करवाया था। किसने करवाया था? इल्तुतमिश ने इसको पूरा करवाया था। लीलावती पुस्तक किससे संबंधित है? लीलावती जो नामक पुस्तक है यह किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर है कि यह गणित से संबंधित है। किस कौन से विषय से? गणित विषय से संबंधित है। पहाड़ी काटकर एलोरा के विख्यात कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? पहाड़ी काटकर एलोरा के जो विख्यात कैलाश मंदिर है इसका निर्माण किसने करवाया था? तो राइट आंसर है राष्ट्रकूटों ने करवाया था। राष्ट्रकूट के शासकों ने करवाया था। चीनी यात्री हैंगसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? चीनी यात्री जो हैंगसांग था यह किसके शासनकाल में भारत आया था? तो यह आया था हर्षवर्धन के शासनकाल में। हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन है? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन हैं? तो यह हैं मदन मोहन मालवीय। मदन मोहन मालवीय हैं बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक। अगला प्रश्न है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्र भारत के जो प्रथम गवर्नर जनरल हुए थे उनका नाम था लॉर्ड माउंटबेटन। लॉर्ड माउंटबेटन थे। किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी थी? किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी थी? तो वह बनी थी मोहम्मद गौरी। ठीक है, मोहम्मद गौरी जो शासक हुआ था उसने अपने सिक्कों पर देवी लक्ष्मी जी की आकृति को अंकित करवाया था। अगला प्रश्न है, कालाशोक की राजधानी कहाँ पर थी? कालाशोक जो शासक हुआ था इसकी राजधानी कहाँ पर थी? तो यह कहाँ पर? पाटलिपुत्र में स्थित थी। कालाशोक की राजधानी पाटलिपुत्र में स्थित थी। गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? गायत्री जो मंत्र है इसकी रचना किसने की थी? तो इसका राइट आंसर है यह विश्वामित्र ने की थी। गायत्री मंत्र की रचना किसके द्वारा? विश्वामित्र जी द्वारा की गई थी। लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किसने की थी? लंदन में स्थित इंडिया हाउस की जो स्थापना है यह किसने की थी? तो यह श्यामजी कृष्ण वर्मा जी के द्वारा की गई थी। श्यामजी कृष्ण वर्मा जी के द्वारा लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना की गई थी।
अगला प्रश्न है कि किस गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा गया है? किस गुप्तकालीन शासक के लिए कविराज कहा गया है? तो यह कहा गया है समुद्रगुप्त के लिए। समुद्रगुप्त को कविराज की उपाधि प्रदान किया, कविराज कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि अकबर इतिहासकारों में किससे अकबर को इस्लाम का शत्रु कहा है? अकबर इतिहासकारों में किसने अकबर को इस्लाम का शत्रु कहा था? तो यह कहा था बदायूनी ने। इतिहासकार जो बदायूनी था इसने अकबर के लिए इस्लाम का शत्रु कहा था। नेक्स्ट है, भक्त को दार्शनिक आधार प्रदान करने वाले जो प्रथम आचार्य थे वह कौन थे? भक्ति को दार्शनिक आधार प्रदान करने वाले जो प्रथम आचार्य थे उनका क्या नाम था? तो उनका नाम था शंकराचार्य था, शंकराचार्य था। नेक्स्ट है कि किस नगर को सी राजे हिंद कहा जाता है? किस नगर को सी राजे हिंद कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है जौनपुर को कहा जाता है। जौनपुर के लिए सिराज हिंद कहा जाता है। अगला प्रश्न है, चालुक्य वंश का सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक कौन था? चालुक्य वंश का जो सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक था वह कौन था? तो इसका राइट आंसर है पुलकेशन द्वितीय था। ठीक है, पुलकेशन जो द्वितीय था यह चालुक्य वंश का सर्वाधिक प्रसिद्ध और सबसे ज़्यादा बलवान और पहलवान शासक हुआ था। ठीक है, अगला प्रश्न है कि मोहम्मद गौरी ने ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में हुए तराइन के द्वितीय युद्ध में किस शासक को पराजित किया था? मोहम्मद गौरी ने ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में हुए तराइन का जो दूसरा युद्ध है इसमें किस शासक को पराजित किया था? तो इसके लिए किया था पृथ्वीराज चौहान को, पृथ्वीराज चौहान को पराजित किया था। ठीक है, किसमें? ग्यारह सौ बानवे में जो दूसरा तराइन का युद्ध हुआ था उसमें मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को पराजित किया था। दोस्तों इसी के साथ हमारा यह वीडियो यहाँ पर समाप्त होता है। यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।